दोस्तों, बारिश का मौसम स्टार्ट होते ही उमस और पसीना होने लग जाता है हमारे शरीर में और उसके वजह से fungal infection होने लग जाते हैं, fungal डिजीज़ होने लग जाते हैं, जिसमें dad khaj khujli, रैशेस वगैरह होने लग जाते हैं, फोड़े फुंसियाँ होने लग जाती है। और ये नॉर्मल सी बात है कि पसीने की वजह से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ऐसे में जब हमें ये fungal infection होते हैं, dad khaj khujli की प्रॉब्लम होती है, तो सबसे पहले हम मेडिकल स्टोर से कोई cream ले लेते हैं, fungal infection वाला cream ले लेते हैं और उसको यूज़ करने लग जाते हैं। लेकिन जब तक हम उसको यूज़ करते रहते हैं तभी तक हमें फ़ायदा दिखता है। जैसे ही यूज़ करना बंद करते हैं फिर से fungal infection हो जाता है और पहले से ज़्यादा मात्रा में हो जाता है, अदर पार्ट्स पे भी फैल जाता है। ऐसे में प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो ये पूरे शरीर में फैल जाता है। और जो पुराने dad khaj khujli के मरीज़ हैं उनको तो बारिश के मौसम में बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। ऐसे में अच्छा ट्रीटमेंट लेना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको कुछ ऐसे दवाइयों के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप डॉक्टर की देखरेख में यूज़ कर सकते हैं और जड़ से अपने जटिल से जटिल dad khaj khujli को, eczema को, सोराइसिस को, किसी भी तरह की जो प्रॉब्लम होती है स्किन से रिलेटेड, स्किन डिजीज़, उसको हमेशा के लिए ठीक कर, ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये काफ़ी इफेक्टिव है, सेफ़ है, किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट इसका नहीं होता है। तो चलिए मैं आपको उन मेडिसिन्स के बारे में बता देता हूँ और किस तरह से इसका यूज़ करना है, क्या प्रिकॉशंस रखने हैं और कितने दिनों तक यूज़ करना है, कौन से लोग कर सकते हैं, ये सारी डिटेल्स बता देता हूँ। तो अगर आपको fungal infection है और आप परेशान हो चुके हैं cream लगा लगा करके, तो इस video को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। आज के इस video से आपको आपके dad khaj khujli का जो ट्रीटमेंट है वो मिल जाएगा और आप अपनी परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको तीन तरह के मेडिसिन लेने हैं। पहले दो तो tablets हैं और एक cream है, जिसमें पहला जो tablet है वो है केटोकोनाजोल 200 सौ एम जी tablet और दूसरा जो tablet है वो है ग्राइसोविन एफ पी, जिसमें आपको ग्राइसोफॉर्मिन मिल जाता है और सेट्रिजिन मिल जाता है। और तीसरी जो है वो है एक cream जो लुलिकोनाजोल cream है वन परसेंट, इसको आपको यूज़ करना है स्किन पे और ये जो दोनों मेडिसिन है आपको खाना है। इस तरीके से इन तीनों मेडिसिन का आपको यूज़ करना है। किसी भी तरह का dad khaj khujli है उसके लिए आप इन मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से। तो मैं यहाँ पे आपको जानकारी दे रहा हूँ कि किस तरह से इसको यूज़ करना होता है और क्या-क्या प्रिकॉशंस रखने होते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस tablets के बारे में जान लेते हैं। तो ये है ग्राइसोविन एफ पी और ये जो tablet होता है इसका एक एक गोली आपको दिन में दो बार लेना होता है खाना खाने के एक घंटे बाद। और ये fungal infection के लिए बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही पुरानी मेडिसिन है, बहुत सारे डॉक्टर्स के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है fungal infection के लिए, खास करके dad khaj के लिए, खाज खुजली के लिए, eczema के लिए। और इसमें सेट्रिजिन भी है और ग्राइसोफॉर्मिन भी है जो खुजली को जहाँ पे इन्फेक्शन होता है उसकी खुजली को तो दूर करता ही है, साथ ही जड़ से जो उसमें सूजन होती है खुजली की वजह से उसको भी ये हटाने में मदद करता है। तो आपको इस tablets का इस्तेमाल दिन में दो बार करना है खाना खाने के बाद। और केटोकोनाजोल जो टैबलेट है 200 सौ एम जी, इसका आपको एक बार दिन में यूज़ करना है खाना खाने के एक घंटे बाद कम से कम, और दिन भर में एक बार यूज़ करना है और दिन भर में दो बार यूज़ करना है इसको। और cream आप दिन भर में दो से तीन बार लगा सकते हैं। ये लुलिकोनाजोल cream है, इसमें मल्टी साल्ट नहीं है। बहुत सारे जो क्रीम्स होते हैं उसमें मल्टी साल्ट होता है, बहुत सारे उसमें इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिनकी ज़रूरत नहीं होती है ज़्यादा। केवल आपको इस लुलिकोनाजोल cream का यूज़ करना है। तो इस तरह से इन तीनों मेडिसिन का आपको यूज़ करना है, ये दोनों को खाना है और इसको लगाना है और किसी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं है। जहाँ तक प्रिकॉशंस की बात है तो आपको अपने खान पान में थोड़ा सा चेंजिंग करना पड़ेगा। अगर नॉनवेज का सेवन करते हैं तो उसका सेवन मत कीजिए, ज़्यादा ऑयली और ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें का सेवन मत कीजिए। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भीगे हुए कपड़े ज़्यादा देर तक अपने शरीर पर नहीं रखें, तुरंत चेंज कर लें। जहाँ तक इन तीनों मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स की बात है तो किसी भी एलोपैथिक मेडिसिन का साइड इफ़ेक्ट्स हो सकता है। अगर आपको इसको यूज़ करने के दौरान किसी तरह का ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, एलर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है या घबराहट बेचैनी होती है, तो तुरंत इस मेडिसिन को आपको बंद कर देना चाहिए और अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, उनसे मिलना चाहिए फर्दर ट्रीटमेंट के लिए। नॉर्मली देखा जाए तो ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट्स जल्दी से नहीं होता है, बहुत रेयर केस में किसी किसी को साइड इफ़ेक्ट्स हो जाता है, नॉर्मली नहीं होता है। और जब एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब आप इन मेडिसिन का यूज़ कर रहे हो तो पानी आपको ज़्यादा से ज़्यादा पीना है और खाने का तो मैंने बता ही दिया है कि क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं खानी है। नहाने के टाइम आपको साबुन का यूज़ कम से कम करना है, क्योंकि साबुन में कास्टिक सोडा होता है जो fungal infection को बढ़ाने का काम करता है, तो साबुन का आप यूज़ मत कीजिए। जहाँ भी आपको fungal infection हुआ है वहाँ पे गर्म पानी डालिए, गर्म पानी से उसको साफ़ कीजिए, गर्म कीजिए, इससे आपका जो fungal infection है बहुत जल्दी ठीक होता है। इसके साथ ही आपको अपने जो कपड़े हैं रोज़ाना चेंज करने हैं और जो भी कपड़ा गंदा होगा उसको आपको गर्म पानी सरफ में धोना है और धूप में सुखाना है। अगर धूप नहीं हो तो आपको उसको प्रेस करना है यानी आयरन करना है ताकि वो अच्छे से उसके जो बैक्टीरिया हैं वो मर जाए। इस तरह से इन सारे प्रिकॉशंस के साथ अगर आप इन सभी मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो 100% आपके जो fungal infection है जड़ से समाप्त हो जाएंगे और आप रिलीफ महसूस करेंगे, फिर दोबारा आपके जो fungal infection है नहीं होंगे। तो दोस्तों आज के इस video में बस इतना ही। उम्मीद है आज की ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित रहेगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और video को लाइक करके ही जाइएगा। Thank you so much.